इन दिनों खराब lifestyle के कारण diabetes एक global problem बन चुकी है World Health Organization ने भारत को मधुमे के रोग्यों की सबसे तेजी से वड़ती आबादी वाला देश बताया है इसके अनुमान के मताबिक 1995 से 2025 के बीच भारत में मधुमे की रोग्यों की संख्या में लगबक दो गुना की पृद्धी हो जाएगी और diabetes की समस्या से बचने के लिए आपको विजे सार की चाल का इस्तवाल जरूर करना चाहिए आईरवेद में विजे सार को बलड शुगर को कंट्रोल करने वाला बताया गया है इसकी चाल एंटी ग्लाइससेमिक, एंटी अकसिडेंट और एंटी इंफलेमेटरी गुनों वाली होती है विजे सार की पेड को इंडियन कीनों की नाम से भी जाना जाता है और इस पेड की चाल बलड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करती है ये एंटी डियावेटिक और एंटी अकसिडेंट जैसे गुनों से भरपूर होते हैं तो चलिए बात करते हैं विजे सार की फायदों के बारे में अगर आप डियावेटिस की विज़ा से परहशान हैं तो आपको विजे सार बार्क या उसके पाउडर का इस्तमाल जरूर करना चाहिए क्योंकि विजे सार डियावेटिस के लिए चमतकारिक इलाज है क्योंकि इसमें एंटी डियावेटिक गुन होते हैं इस पर हुए शोद के मताबिक एक गिलास में विजे सार की चाल को एक गिलास पानी में भरकर रात भर छोड़ दिया जाए और रोजाना 30 दिनों तक दो बार उस पानी का सेवन किया जाए तो इससे डियावेटिस के पीडितों को काफी फाइदा मिलता है विजे सार की चाल सूजन को कम करता है और इंसुलन की कमी के कारण बड़े हुए बलड सुगर लेवल को कम करता है यहां केलेस्टरोल और ट्राइगलिस राइड को भी कम करता है यहां मधुमे के लक्षणों जैसे बार बर पिशाबाना, अधिक खाने, अधिक प्यास लगने और अंगों में जलन की समस्या को भी कम करता है तोचा की समस्या से छुटकारा पाने के लिए विजे सार एक लाबकारी ओशदी है एक शोध मिसाफ तोर से इस बात का जिकर मिलता है, यह तोचा के लिए अच्छा है इसका उप्योग स्किन की जुड़ी समस्याओ और फोडो की उपचार के लिए किया जाता है जिसके पीछे एंटी बैक्टिरियल, एंटी फंगल और एंटी इंफलमेटरी गुनों को जमेदार माना जाता है इसके अलावा विजे सार में एंटी एजिंग गूंड भी पाए जाते हैं जो चेहरों की जुर्यों से छुटकारा दिलान में मदद करती है अनेमिया की समस्या से बचाव के लिए विजे सार का उप्योग वेहद लाबकारी है इसके बारे में नेशनल सेंटर आफ बायो टेक्नलोजी इंफरमेशन की वेबसाइट पर परकाशित एक सोध के मताबिक आयरवेद में विजे सार का उप्योग अनेमिया के उप्चार के लिए सद्यों से किया जाता रहा है यही नहीं ये एक सोध मिया भी बताया गया है इसकी लकड़ी से बना पेश्ट डाविटिक अनेमिया के उप्चार में वेहद मददगार साबित होता है सास समंदी समस्याव के लिए भी विजे सार का इस्तमाल लाबकारी माना जाता है एक सोध के मताबिक विजे सार में एंटी एस्थमेटिक गुन मजूद होते हैं जो एस्थमा से बचाव में महत्पूर्ण भूमिका निभा सकती है यही नहीं खासी की समस्या और ब्रॉंकियल नलियों में संक्रमण या सूजन के लिए भी विजे सार का इस्तमाल फाइदे मना जाता है इसके पीछे इसके एंटी फिलमेटरी और एंटी बैक्टिरियल गुन को जिमिदा ठहराय जाता है जो सूजन की समस्या और संक्रमन से रहा दिलाता है लीवर की स्वस्थ के लिए विजे सार काफी फाइदे मंद होती है ऐसा इसलिए क्योंकि विजे सार में ऐसे गुण हुआए जाते हैं जो लीवर को शती पहुचने से बचाने में महत्पूर्ण भूमी का निवाते हैं मधू में को कंट्रोल करने के लावा विजे सार कलेस्ट्रोल जोडों के दर्द और वजन घटाने में भी कारगर होता है विजे सार में एलकलाइट्स और फ्लैनोइट्स की परचुरता शरीर को तेजी से अतरिक्त वजन कम करने में मदद करती है तो चलिए जान लेते हैं कि विजे सार का प्रियोग किस परकार से करना है विजे सार की छाल या इसके पाउडर को एक गिलास या हंटेड एमल पीने के पानी में राद भर के लिए छोड़ दे और सुबह नास्ते से आदे घंटे पहले इस पानी को पी ले इसका सेवन दूद के साथ भी किया जा सकता है इसके इस्तमाल से आपको जरूर लाम मिलेगा और अगर आप विजे सार की छाल या इसके पाउडर को खरीदना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन में दिये हुए लिंक से जाकर इसे खरीद सकते हैं और अगर आप अईरुवेदि कोच्दियों के बारे में जानना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद